हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका ITI 180 electrician में। आज देखेंगे जो भारत स्किल पे पीडीएफ अपलोड है उसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न आईटीआई सेकेंड ईयर के, जो एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जिसमें देखेंगे क्वेश्चन दिया हुआ है, ईएमएफ की गणना करने का सूत्र क्या है एक डीसी मोटर। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सी। इसका सही ऑप्शन जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी, ई बी बराबर V minus I A into R A volt में। अगर यही जनरेटर के लिए पूछता तो ऑप्शन डी सही हो जाता। जो ऑप्शन सी दिया हुआ है वो मोटर के लिए है और जो ऑप्शन डी दिया है वो जनरेटर का ईएमएफ फार्मूला यानी ईएमएफ ज्ञात करने का फार्मूला होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, जनरेटर का क्या नाम है यदि इसका क्षेत्र आर्मेचर के समांतर जुड़ा हुआ है? ए ऑप्शन है शंट जनरेटर, बी श्रेणी जनरेटर, सी यौगिक जनरेटर, डी स्व उत्तेजित जनरेटर। तो यहाँ पे ध्यान देंगे, क्वेश्चन में कह रहा है कि उसका जो आर्मेचर होगा, आर्मेचर का ये सिंबल होता है, उसका जो आर्मेचर है उसके साथ में शंट फील्ड वाइंडिंग जुड़ा होगा। ऐसे जनरेटर को क्या कहते हैं? तो इस जनरेटर को शंट जनरेटर कहते हैं। ऑप्शन जो सही हो जाएगा ए ऑप्शन सही हो जाएगा, शंट जनरेटर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चार पोल डायनेमो के प्रेरित ईएमएफ की गणना करें। 1000 आरपीएम में लैप वाउंड और कंडक्टरों की कुल संख्या 600 है। फ्लक्स प्रति पोल 0.064 वेबर है। तो लैप जनरेटर दी, यहाँ पे ध्यान देंगे कि जो प्रेरित ईएमएफ गणना करना है यानी जनरेटर है और उसमें भी लैप वाउंड है, तो लैप वाउंड के लिए जो फार्मूला यूज होता है वो होता है ई बराबर होगा phi Z N upon sixty, ये लैब के लिए फार्मूला होता है। तो यहाँ पे देखेंगे जो फाई का मान दिया है वो जीरो दशमलव, तो यहाँ पे ध्यान देंगे ई बराबर हो जाएगा फाई का जो मान दिया हुआ है जीरो दशमलव जीरो छः चार इंटू जेड का मान दिया है यानी कंडक्टर, जेड जो होता है वो कंडक्टरों की संख्या होता है, वो दिया है छः सौ, और इंटू आरपीएम जो एन होता है वो स्पीड होता है और वो एक हज़ार दिया हुआ है और फार्मूले में सिक्सटी है। तो जब साठ से छः सौ को काटेंगे तो ये दस बार में होगा और सबका जब गुणा करेंगे तो ई का जो मान आ जाएगा वो आ जाएगा छः सौ चालीस वोल्ट। इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी, छः सौ चालीस वोल्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। डीसी मोटर में आर्मेचर के घूमने की दिशा कौन सा नियम निर्धारित करता है? ए दाहिना हाथ पकड़ नियम, बी दाहिने हाथ की हथेली का नियम, सी फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, डी फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम। तो यहाँ पे ध्यान देंगे, यहाँ पे डीसी मोटर की बात कर रहा है और डीसी मोटर जो होता है वो फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से उसकी गति, फ्लक्स और करंट की दिशा ज्ञात करने के लिए किया जाता है। तो जो ऑप्शन सही हो जाएगा वो हो जाएगा सी। और यहीं पे अगर मोटर की जगह जनरेटर का पूछता तो उसके लिए ऑप्शन डी सही हो जाता, फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम। अगला क्वेश्चन देखते हैं। श्रेणी एफ इंसुलेशन का तापमान क्या है? A 90 degree Celsius, B 105 degree Celsius, C 120 degree Celsius, D 155 degree Celsius. तो इंसुलेशन का जो श्रेणी है वो याद करने के लिए याद कर लेंगे U R U R engineer best for hybrid computer. तो जो इसमें वाई का होता है, वाई ग्रेड का, वो होता है 90 डिग्री सेल्सियस। इसमें पंद्रह जोड़ देना है, यहाँ से यहाँ के बीच पंद्रह जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा एक सौ पाँच। ई ग्रेड के लिए एक सौ पाँच में कितना जोड़ देना है, पंद्रह, तो ये हो जाएगा ई ग्रेड का एक सौ बीस। अब उसके बाद एक सौ बीस में क्या जोड़ देना है, दस, तो ये हो जाएगा एक सौ तीस डिग्री सेल्सियस। और एफ के लिए ज्ञात करना है तो इसमें कितना जोड़ देना है, पच्चीस, तो ये हो जाएगा एक सौ पचपन और यच में भी क्या करना है, 25 जोड़ देना है। तो यच के लिए हो जाएगा, यच के लिए हो जाएगा 180 डिग्री सेल्सियस और सी का होता है 200 से 200 से 250 डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ पे देखेंगे यफ के लिए पूछा है, यफ के लिए, और यफ का जो होता है वो 155 डिग्री सेल्सियस। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, 155 डिग्री सेल्सियस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करने के लिए किस प्रकार के उपकरण का प्रयोग किया जाता है? A megger, B ग्लाउडर, C multimeter, D ohmmeter. तो आर्मेचर का जो परीक्षण किया जाता है वो होता है ग्लाउडर से। ऑप्शन जो बी होगा वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें कह रहा है थ्री कला स्क्वायरल केज प्रेरण मोटर की स्लिप गति की गणना करने का क्या सूत्र है? तो यहाँ पे ध्यान देंगे, जो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी, एन स्लिप बराबर N S minus N R upon N S. इसमें जो एन एस है ये सिंक्रोनस स्पीड है और जो एन आर दिया है वो रोटर की स्पीड है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक थ्री कला प्रेरण मोटर की तुल्यकालिक गति ज्ञात करने का सूत्र क्या है? तो इसमें तुल्यकालिक गति पूछा है और तुल्यकालिक गति का जो फार्मूला होता है वो होता है एन बराबर 120 एफ बटे का पी। तो जो इसमें सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए, ए इसका सही ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, तुल्यकालिक गति बराबर 120 एफ बटे का पी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एसी मोटर के स्टेटर में कुल वैद्युतिक डिग्री की गणना करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है? तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी। इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी। एक कुल विद्युत डिग्री बराबर 180 डिग्री गुरु ध्रुवों की संख्या। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छह पोल स्टेटर मोटर की विद्युत डिग्री क्या होता है? तो अभी ऊपर वाले क्वेश्चन में देखे हैं, विद्युत डिग्री का ज्ञात करने के लिए होता है 180 इंटू पोलों का संख्या। तो पोल कितना दिया है, छः, तो जब इसका गुणा करेंगे तो ये टोटल आ जाएगा 1080 डिग्री। ऑप्शन जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पचास हर्ट्ज की आवृत्ति पर छः ध्रुव वाले एसी थ्री कला प्रेरण मोटर की तुल्यकालिक गति क्या है? ऑप्शन दिया है ए आठ सौ आर पी एम, बी एक हज़ार, सी बारह सौ और डी चौदह सौ चालीस। तो इसका फार्मूला जो होता है वो होता है गति ज्ञात करने के लिए एन बराबर होता है एफ इंटू एक सौ बीस और बट्टे का पी। तो जो इसमें एफ का मान दिया हुआ है यानी फ्रीक्वेंसी पचास हर्ट्ज और फार्मूले में एक सौ बीस है और बट्टे पी ध्रुवों की संख्या, तो ध्रुवों का संख्या दिया है छः, तो इसको करेंगे तो छः और ये दो बार यानी बीस हो जाएगा। इसका जब गुणा करेंगे तो एन का जो मान आ जाएगा वो आ जाएगा एक हज़ार आर पी एम। इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी, एक हज़ार आर पी एम। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पिच कारक की गणना करने का सूत्र क्या है? तो पिच कारक यानी जो इसका पिच फैक्टर पूछा है और पिच फैक्टर बराबर होता है वाइंडिंग पिच बट्टे पोल पिच। इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी, पिच फैक्टर बराबर हो जाएगा वाइंडिंग पिच बट्टे पोल पिच। अगला क्वेश्चन देखते हैं, AC three phase induction motor का प्रारंभिक करंट क्या है? तो जो इंडक्शन मोटर होता है वो चालू होते समय रनिंग का पाँच से छः गुना करंट स्टार्टिंग में लेता है। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी, पूर्ण भार धारा का पाँच से छः गुना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीस स्लॉट, छत्तीस कॉइल और चार पोल वाले मोटर के लिए तीन कला डबल परत वितरित वाइंडिंग के लिए कॉइल की संख्या कला पोल की गणना करें। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए, तीन कॉइल कला प्रति पोल, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक चरण प्रेरण मोटर का कार्य सिद्धांत क्या है? तो इसका जो कार्य सिद्धांत होता है सिंगल फेज इंडक्शन मोटर का पूछा है तो वो होता है फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम पे। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी, फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम। अगला क्वेश्चन देखते हैं, खाद्य मिक्सर में किस प्रकार की एकल चरण मोटर प्रेरण मोटर का उपयोग किया जाता है? तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा यूनिवर्सल मोटर, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। मिक्सर में जो प्रयोग किया जाता है वो यूनिवर्सल मोटर होता है। मिक्सर हो गया, ग्राइंडर हो गया और ड्रिल मशीन हो गया, इसमें यूनिवर्सल मोटर का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एकल चरण प्रेरण मोटर की स्टार्टिंग और रनिंग वाइंडिंग के बीच कोण विस्थापन क्या है? तो सिंगल फ़ेज़ का पूछा है, एकल चरण सिंगल फ़ेज़ का क्या होता है? 90 इलेक्ट्रिकल डिग्री होता है। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सी। और थ्री फ़ेज़ का पूछता तो थ्री फ़ेज़ का होता है 120, थ्री फ़ेज़ का होता है 120 इलेक्ट्रिकल डिग्री और सिंगल फ़ेज़ का पूछेगा तो 90 डिग्री का होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अल्टरनेटर को कैसे रेटेड किया जाता है? तो अल्टरनेटर का जो रेटिंग होता है वो केवीए होता है। अल्टरनेटर हो गया और ट्रांसफार्मर, इसका जो रेटिंग होता है वो होता है केवीए, किलो वोल्ट एम्पियर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक हज़ार आरपीएम पर छः ध्रुव वाले एक अल्टरनेटर की आपूर्ति आवृत्ति क्या है? तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी पूछा है तो फ्रीक्वेंसी बराबर होता है एफ बराबर होता है एन पी और अपान एक सौ बीस। तो इसमें जो एन का मान दिया हुआ है वो एक हज़ार है और जो पी का मान दिया है वो छः और बटे का एक सौ बीस। तो यहाँ पे ध्यान देंगे छः से इसको काटेंगे तो नीचे जो हो जाएगा बीस हो जाएगा और बीस से जब एक हज़ार को काटेंगे तो ये पचास हो जाएगा। तो फ्रीक्वेंसी का जो मान हो जाएगा वो हो जाएगा पचास हर्ट्ज। जो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सी, पचास हर्ट्ज। अगला क्वेश्चन है, ध्यान देंगे, अल्टरनेटर के रोटर को डीसी प्रदान करने वाले उपकरण का नाम क्या है? ए उत्तेजक, B inverter, C converter, D synchroniser. तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए उत्तेजक, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तुल्यकालिक मोटर में डैम्पर वाइंडिंग का क्या कार्य है? तो इसका जो होता है वो नियत गति बनाए रखने के लिए। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सी, नियत गति बनाए रखें। अगला क्वेश्चन है, डीसी मोटर के लिए स्टार्टर की क्या आवश्यकता है? तो डीसी मोटर में जो स्टार्टर लगता है तो उसके आर्मेचर का जो करंट होता है उसको निर्धारित करने के लिए, यानी सीमित करने के लिए, कम करंट स्टार्टिंग में दे और धीरे धीरे जब बैक ईएमएफ बन जाए तो करंट का मान बढ़ जाता है। इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी, आर्मेचर करंट को सीमित करने के लिए, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डीसी जनरेटर में स्प्लिट रिंग का क्या कार्य है? स्प्लिट रिंग का जो यूज होता है वो जो आर्मेचर होता है उसमें एसी विद्युत धारा होता है उसको डीसी में बदलना है, यानी एक दिशा में आउटपुट बनाता है। ऑप्शन जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा बी।